सो हेलो स्टूडेंट, कैसे हो आप सब? स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel study with ashu में। तो बायोकेमिस्ट्री की इस प्लेलिस्ट में आज हम हाजिर है कार्बोहाइड्रेट मेटाबॉलिज्म को लेकर। तो आज हम Glycolysis के बारे में बात करेंगे और जो स्टूडेंट नोट्स देखना है वो उसको मैं आज का नोट्स बहुत ही ज़्यादा डिटेल्ड है, तो उसमें से आप छांट कर भी लिख सकते हो। तो पहले मैं नोट्स दिखा देता हूँ, फिर इसका Glycolysis का एकदम ब्रीफली explanation एकदम अच्छा सा कर दूंगा, आपके सबके समझ में आ जाएगा, ठीक है। तो पहले नोट्स देख लीजिए, ठीक है। आगे यार राइटिंग बहुत ही ख़राब आने वाली है, तो उसके लिए मैं माफ़ी चाहता हूँ। बाकी ये है प्रोसेस आगे की ये है, ठीक है। तो Glycolysis का इंट्रोडक्शन देख लेते हैं। सिंपली Glycolysis में ग्लाइक्स है वो स्वीट यानी कि glucose है उसके आ, बेस पे नाम है, और जो लाइसिस है उसका मतलब आप सभी को पता है स्प्लिटिंग या फिर तोड़ना, ब्रेकडाउन करना, ठीक है। तो Glycolysis एक दूसरे नाम से भी जाना जाता है Glycolysis pathway, Embden meyerhof pathway के नाम से, ठीक है। तो Glycolysis एक प्रोसेस है जिसमें glucose से दो मॉलिक्यूल pyruvate के बनने बनते हैं और दो मॉलिक्यूल नेट ATP का प्रोडक्शन होता है। नेट ATP मतलब कुल मिला के खर्च होने के बाद में भी कुल मिला के दो ATP हमें प्राप्त होती है, ठीक है। और Glycolysis एक यूनिवर्सल सेंट्रल पाथवे है glucose में glucose कैटाबॉलिज्म का, ठीक है। तो आप सभी को पता है ब्लड वेसल्स से ये glucose अब्जॉर्ब होता है डाइजेशन के बाद में, तो ब्लड में glucose होता है। ब्लड सारी सेल्स को जिसको एनर्जी चाहिए उनको glucose प्रोवाइड करता है, और सेल की सेल के अंदर cytoplasm में ये Glycolysis प्रोसेस होती है, ठीक है, जिसमें glucose से pyruvate बनता है, फिर वो माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर जाके टीसीए साइकिल के थ्रू आगे एनर्जी प्रोड्यूस करता है, ठीक है। और Glycolysis में ये चार प्रकार की रिएक्शन हमें देखने को मिलेगी। फॉस्फोराइलेशन, जिसमें हम फास्फोरस जोड़ते हैं किसी भी कंपाउंड, जैसे कि glucose पे जोड़ेंगे हम glucose से glucose सिक्स फॉस्फेट बनाने के लिए, और आइसोमेराइजेशन जैसे कि हम glucose से फ्रुक्टोज बनाएंगे, और क्लीवेज में जैसे कि फ्रुक्टोज वन सिक्स बीस फॉस्फेट को हम तोड़कर हम ग्लिसराइड ग्लिसरेल्डिहाइड और डाई हाइड्रोक्सी एसीटोन बनाएंगे, उसमें ये क्लीवेज रिएक्शन होती है, ठीक है। म्यूटेज में हम जैसे कि ओ एच इधर से उधर करना होता है, ठीक है, तो ये म्यूटेज रिएक्शन, इस प्रकार की चार रिएक्शन हमें देखने को मिलती है। और और Glycolysis की दो फेज हमें देखने को मिलती है, जिसमें से एक है Preparatory phase और दूसरी होती है payoff phase, ठीक है। तो पहली पांच जो रिएक्शन हमें देखने को मिलती है वो Preparatory phase होती है। Preparatory phase में दे-, देख लो जैसे कि glucose का फॉस्फोराइलेशन होगा, फिर फ्रक्टोज वन सिक्स बनेगा, ठीक है, फ्रक्टोज सिक्स बनेगा, फिर फ्रक्टोज से सिक्स से fructose, fructose one six bis phosphate बनेगा, ठीक है। फिर क्लीवेज होगा फ्रक्टोज वन सिक्स बिस फॉस्फेट का। फिर पांचवी रिएक्शन होगी इंटरकन्वर्जन ऑफ ट्रायोज फॉस्फेट, ठीक है। तो Preparatory phase को Preparatory phase इसलिए कहते हैं क्योंकि इसमें ये एक तो पहली बात तो ये तैयारी होती है इसमें एनर्जी, और एनर्जी इसमें इन्वेस्ट होती है ना कि बनती है, ठीक है, इसलिए इसको Preparatory phase कहते हैं। और नाम से ही पता चलता है payoff phase इसलिए कहते हैं क्योंकि इसमें एनर्जी बन, बनेगी, गेन होगी, ठीक है, क्योंकि एन ए डी, जैसे कि एन ए डी बनना, एन ए डी एच बनना, ठीक है, एन ए डी एच बनना ये कि इलेक्ट्रॉनिक एनर्जी रिसेप्टर है, ठीक है, एन ए डी एच बनना, तो वो payoff phase में हमें देखने को मिलेगा, ठीक है। इसमें तो हमें ATP से हमें एनर्जी लेनी पड़ेगी, ठीक है, तो इसमें एनर्जी इन्वेस्ट होगी, इनमें इसमें एनर्जी गेन होगी, इसलिए इसको payoff phase बोलते हैं, ठीक है। और इसमें भी पाँच पर, पाँच रिएक्शन हमें देखने को मिलेगी payoff phase में। तो वो पांच रिएक्शन कौन सी होगी वो देखो, जैसे कि ग्लिसरल्डिहाइड वहाँ पे थ्री फॉस्फेट बन गया था, तो उससे हमें वन थ्री बीस फॉस्फोग्लिसरेट बनाना है, ठीक है। और दूसरी ये है कि phosphorylate trans phosphoryl transfer from one three bis phosphoglycerate to A D P, A D P को, ठीक है, फॉस्फोरेट ट्रांसफर होगा। और conversion of three phosphoglycerate to two phosphoglycerate, ठीक है, तीसरी रिएक्शन ये होगी थ्री फॉस्फोग्लिसरेट से दो टू फॉस्फोग्लिसरेट, ये म्यूटेज हो गया ना, म्यूटेज रिएक्शन हो गई, ठीक है। फिर de dehydration of two phosphoglycerate to phosphoenol pyruvate, ठीक है। और पांचवी रिएक्शन ये होगी transfer of the phos phosphoryl group from phosphoenol pyruvate to ADP, तो हमें pyruvate बन जाएगा आखिरी में, ठीक है। तो ये कुल मिला के टेन रिएक्शन है Glycolysis में, जिसमें से पाँच है, पहली पाँच Preparatory की और दूसरी जो आगे के पांच रिएक्शन है वो payoff phase होती है जिसमें एनर्जी गेन होती है हमारी। और ओवरऑल व्यू हम देख लेते हैं Glycolysis का, इसमें आपको अच्छी तरीके से समझ में और आ जाएगा, ठीक है। ठीक है, तो ओवरव्यू भी हम वो फेज़ के अकॉर्डिंग देखेंगे, दो फेज़ के अकॉर्डिंग। पहली फेज़ देख लेते हैं, पांच रिएक्शन हम Preparatory phase की, ठीक है। तो glucose से glucose सिक्स फॉस्फेट बनेगा, ठीक है, सिक्स फॉस्फेट हम बना रहे हैं, इसका मतलब फॉस्फेट जोड़ रहे हैं, फॉस्फेट हमें ATP से लेकर जोड़ना पड़ेगा, ठीक है, ATP से ADP बनेगा, ठीक है। तो ये फर्स्ट रिएक्शन होगी। फिर glucose सिक्स फॉस्फेट हमारे पास बन गया है, तो glucose सिक्स फॉस्फेट से हम फ्रक्टोज सिक्स फॉस्फेट बनाएंगे, ठीक है, आइसोमेराइजेशन होगा इसमें, इसमें एंजाइम आएगा। अब पहले में तो glucose सिक्स, glucose से glucose सिक्स फॉस्फेट बनेगा, उसमें आएगा हेक्सोकाइनेज, ठीक है। Glucose सिक्स फॉस्फेट से हम फ्रक्टोज सिक्स फॉस्फेट बना रहे हैं, उसमें आएगा हमारा फॉस्फो hexose आइसो मेरेज फोस्फो आइसोमेरेज आएगा, ठीक है। फिर फ्रक्टोज सिक्स फॉस्फेट बन गया, फ्रक्टोज सिक्स फॉस्फेट से हमें फ्रक्टोज वन सिक्स बीस फॉस्फेट बनाना है, इसमें आएगा एंजाइम काम आएगा फॉस्फोफ्रक्टोकाइनेज, ठीक है। इसमें भी हम एक फॉस्फो फॉस्फेट और जोड़ रहे हैं तो इसमें ATP लगेगा और ATP बनेगा, ठीक है। तो एनर्जी इसमें भी इन्वेस्ट हो रही है, ठीक है। और ये है सेकंड प्राइमरी रिएक्शन, ठीक है। तो अब चौथी रिएक्शन कौन सी होगी, फ्रक्टोज वन सिक्स बीस फॉस्फेट बन गया, अब इसको तोड़ना है, ठीक है। दो फॉस्फेट बन गए हैं, इस, जुड़ गए, इसको मतलब हमें तोड़ना है अब, ठीक है। फ्रक्टोज वन सिक्स बीस फॉस्फेट को हमें हम तोड़ेंगे ग्लिसरेल्डिहाइड थ्री फॉस्फेट में, और एक और हमारे साथ बनेगा डाई हाइड्रोक्सी एसीटोन फॉस्फेट, जो कि आपस में एक दूसरे में कन्वर्टेबल होगा, जिसके लिए एंजाइम काम में आएगा ट्रायोज फॉस्फेट आइसोमेरेज, ठीक है। पांचवा एंजाइम ये हो गया, ठीक है। तो चौथी रिएक्शन ये थी कि फ्रक्टोज वन सिक्स बीस फॉस्फेट से हमने ग्लिसरेल्डिहाइड थ्री फॉस्फेट बन, बन गया था, ठीक है, जिसके साथ साथ डाई हाइड्रोक्सी एसीटोन बना था, जिसको हमें वापस में इंटर कन्वर्ट करना है ग्लिसरेल्डिहाइड थ्री फॉस्फेट में। तो उसके लिए ये पांचवें पांचवी रिएक्शन होगी कि डाई हाइड्रोक्सी एसीटोन फॉस्फेट को हमें ग्लिसरेल्डिहाइड थ्री फॉस्फेट में बदलना होगा, ठीक है। तो उसके लिए हमारे हमारे पास एंजाइम काम में आएगा ट्रायोज फॉस्फेट आइसोमेरेज, ठीक है। तो ये हमारे पास अब दो दो मॉलिक्यूल ग्लिसरेल्डिहाइड के प्राप्त हो चुके हैं हमें, ठीक है। थ्री थ्री फॉस्फेट ग्लिसरेल्डिहाइड के दो मॉलिक्यूल प्राप्त हो चुके हैं पांच रिएक्शन के बाद में, ठीक है। तो अब पांच रिएक्शन के बाद में देखते हैं ये दो मॉलिक्यूल ग्लिसरेल्डिहाइड थ्री फॉस्फेट के हमारे पास प्राप्त हो चुके हैं, ठीक है। तो अब से इसके बाद में हमारे payoff phase चालू हो गई है, हमारे पास अब एनर्जी गेन होगी, ठीक है, एनर्जी बनेगी, यानी कि NADH या फिर ATP, इस प्रकार के हमारे मॉलिक्यूल हमें प्राप्त होंगे, ठीक है, payoff phase में, ठीक है। तो अब जैसे कि हमारे पास दो मॉलिक्यूल ग्लिसरेल्डिहाइड थ्री फॉस्फेट के हैं, तो हमें आगे इस एक फॉस्फेट और जोड़कर वन थ्री बीस फॉस्फो ग्लिसरेट बनाना होगा, ठीक है। तो वन थ्री बीस फॉस्फो ग्लिसरेट बनाने के लिए आ, हमारे पास एंजाइम काम में आएगा, हमारे पास एंजाइम काम में आएगा ग्लिसरेल्डिहाइड थ्री फॉस्फेट डिहाइड्रोजिनेज, ठीक है। डिहाइड्रोजिनेज काम में आएगा तो N A D H H plus बन जाएगा, ठीक है। तो एनर्जी बनेगी, एनर्जी है ये एटी इलेक्ट्रॉन रिसेप्टर है मॉलिक्यूल ये, तो एनर्जी प्राप्त हो चुकी है हमें, ठीक है। तो अब वन थ्री बीस फॉस्फोग्लिसरेट के दो मॉलिक्यूल है हमारे पास, तो अब वन थ्री बीस फॉस्फोग्लिसरेट से हमें बनाना है थ्री फॉस्फोग्लिसरेट, ठीक है। तो थ्री फॉस्फोग्लिसरेट बनाना है तो इसके लिए एंजाइम काम में आएगा फॉस्फोग्लिसरेट काइनेज, ठीक है। तो अब आपके मन में एक क्वेश्चन आया होगा कि हम काइनेज एंजाइम में ले काम में ले रहे हैं कि फॉस्फोग्लिसरेट काइनेज एंजाइम में ले रहे हैं, फिर भी फॉस्फो फॉस्फोर फॉस्फेट ग्रुप इसमें हट क्यों रहा है, ठीक है। वन थ्री इसमें दो फॉस्फेट थे, वन पे थे, थ्री पे थे, वन थ्री बीस फॉस्फेट ग्लिसरेट थे था ना ये, तो इसमें हम काइनेज एंजाइम ले रहे हैं, फिर भी इसमें से एक फॉस्फेट हट रहा है, तो ऐसा क्यों है, क्योंकि इसमें से एक फॉस्फोरस है वो ATP को जाएगा, ठीक है, क्योंकि जो फॉस्फोरस ग्रुप काइनेज एंजाइम के थ्रू वहाँ से ट्रांसफ़र हाई मोली हाई एनर्जी मॉलिक्यूल से लोअर एनर्जी मॉलिक्यूल को देता है, तो इसमें से इसको जाएगा ADP को फॉस्फेट, तो हमारे पास बन जाएगा थ्री फॉस्फेट ग्लिसरेट। तो अब थ्री फॉस्फोग्लिसरेट बन चुका है, क्योंकि फॉस्फोरस ADP को चला गया था इसलिए वहाँ पे काइनेज एंजाइम आया है। फॉस्फोरस तो ट्रांसफ़र हो ही रहा है, ADP को हो चाहिए, ठीक है, हाई एनर्जी मॉलिक्यूल से लोअर एनर्जी मॉलिक्यूल को ट्रांसफ़र हो रहा है, इसलिए वहाँ पे काइनेज एंजाइम लिया था। तो थ्री थ्री फॉस्फोग्लिसरेट बन चुका था, उससे हमें अब बनाना है टू फॉस्फोग्लिसरेट, ठीक है। तो टू फॉस्फोग्लिसरेट बनाने के लिए हमें एंजाइम काम में लेना होगा फॉस्फोग्लिसरेट म्यूटेज, क्योंकि हमें तीन नंबर ओ एच से दो नंबर ओ एच पे दो नंबर पोजीशन पे ओ एच ग्रुप फॉस्फेट ग्रुप ला रहे हैं, सॉरी, तो टू फॉस्फोग्लिसरेट बन जाएगा, म्यूटेज एंजाइम काम में आएगा, फॉस्फोग्लिसरेट म्यूटेज, ठीक है। तो इससे क्या होगा, टू फॉस्फोग्लिसरेट है वो फॉस्फो इनोल pyruvate में आसानी से कन्वर्ट हो जाएगा, एक दो मॉलिक्यूल एच टू ओ के निकाल कर इसमें एंजाइम काम में आएगा इनोलेज, ठीक है, इनोलेज काम में आएगा और इन, इनोल ग्रुप का फॉर्मिंग होगा और फॉस्फो इनोल pyruvate बन जाएगा, ठीक है, इस प्रकार का है ये। और फॉस्फो इनोल pyruvate से अब हमें प्राप्त हो जाएगा दो मॉलिक्यूल pyruvate का, जो कि आखिरी रिएक्शन है, इसमें काम में आएगा एंजाइम pyruvate काइनेज, ठीक है। तो ये है सेकंड ATP फॉर्मिंग रिएक्शन, क्योंकि पहली कहाँ थी, फर्स्ट ATP फॉर्मेशन यहाँ पे हुआ था और सेकंड ATP फॉर्मेशन हमें यहाँ पर हुई है, ठीक है, सबस्ट्रक्ट लेवल पर pyruvate एंजाइम बन गए। और ये स्ट्रक्चर आप ये, पूरी इसमें देख सकते हो, इधर हम मैंने सारी स्ट्रक्चर भी बनाई है, ठीक है, तो ये भी आप देख सकते हो, आपके काम में आ सकती है। और कहाँ कहाँ NADH बना ये भी याद रख लेना, मैंने आपको बता ही दिया है, ठीक है। और तो मेन मेन इतना ही था इस वाली वीडियो में Glycolysis में। तो कुछ भी अगर समझ में नहीं आया है, कुछ भी डाउट है Glycolysis के ऊपर, तो आप कमेंट में बता देना और मैसेज कर देना, मैं रिप्लाई ज़रूर दूंगा, ठीक है। तो बस कमेंट करना यार अगर किसी को समझ में आया तो, और सब्सक्राइब कर देना चैनल को। और इतना ही था इस वाली वीडियो में, बाय बाय।